भारत का एक ऐसा खिलाड़ी जो दुनिया में तीसरे नंबर पर है, लेकिन भारत में उसे कोई जानता नहीं है। एक ऐसा खिलाड़ी जिसको फीफा ने हाल ही में सम्मानित किया और कहा कि सुनील छेत्री रोनाल्डो और Messi के बाद तीसरे नंबर के खिलाड़ी हैं, लेकिन उसे भारत में कुछ खास तवज्जो नहीं दी जा रही। जहां लोगों का ध्यान सिर्फ क्रिकेट की तरफ होता है, वहीं दूसरे खेलों की तरफ कोई ध्यान नहीं देता। हम बात कर रहे हैं आज फुटबॉल की। भारतीय राष्ट्रीय फुटबॉल टीम के कप्तान सुनील छेत्री को फीफा द्वारा उनके शानदार करियर को लेकर एक खास सीरीज बनाई है। कैप्टन फैंटास्टिक नाम की सीरीज फीफा प्लस पर उपलब्ध है और इसके तीन एपिसोड हैं। अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल की शासी निकाय द्वारा एक सीरीज में छेत्री की भागीदारी होनी बड़ी बात है, क्योंकि वो एक ऐसे देश का प्रतिनिधित्व करते हैं जिसने अभी तक फीफा विश्व कप में भाग नहीं लिया है। सुनील छेत्री के गोल स्कोरिंग कौशल ने उन्हें फुटबॉल के सबसे महान खिलाड़ी क्रिस्टियानो रोनाल्डो और लियोनेल Messi के साथ खड़े होने का सम्मान दिलाया है। सैंतीस वर्षीय खिलाड़ी वर्तमान में सक्रिय खिलाड़ियों के बीच अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में तीसरे सबसे ज़्यादा गोल दागने वाला खिलाड़ी है। रोनाल्डो 117 गोल के साथ सूची में सबसे ऊपर हैं। इसके बाद Messi 90 गोल के साथ हैं। छेत्री लिस्ट में Messi के बाद आते हैं और उनसे छह गोल पीछे हैं। अपने करियर के दौरान सुनील छेत्री ने भारतीय टीम के लिए 131 मैच खेले हैं और चौरासी गोल किए हैं। फीफा द्वारा बनाई गई डॉक्यूमेंट्री को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुनील छेत्री को बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट कर कहा, शाबाश सुनील छेत्री, यह निश्चित रूप से भारत में फुटबॉल की लोकप्रियता को बढ़ावा देगा। वहीं विराट कोहली ने अपनी इंस्टा स्टोरी में फीफा द्वारा शेयर तस्वीर को शेयर कर सुनील छेत्री को बधाई दी है। फीफा प्लस वैश्विक निकाय द्वारा एक प्रोजेक्ट है और ये सीरीज इस प्रोजेक्ट का एक हिस्सा है। दुनिया भर में फुटबॉल पर चर्चा करते समय छेत्री अनिवार्य रूप से फोकस का बिंदु होंगे। कुछ दृश्यों को बेंगलोर में फिल्माया गया था, जहां छेत्री वर्तमान में रहते थे। इसके अलावा सीरीज की शूटिंग दिल्ली में भी हुई है, जहां उनके माता-पिता रहते हैं और छेत्री का बचपन भी बीता है। सीरीज की पहली कड़ी भारत के स्टार कप्तान के रूप में सुनील छेत्री के शुरुआती दिनों की यात्रा करती है। ये फ्लाई ऑन द वॉल गाथा कप्तान की अनदेखी कहानियों को उजागर करती है, जिसमें उनके टीनेज से लेकर रोमांटिक लाइफ तक के बारे में जानकारी होगी। छेत्री ने बीस साल की उम्र में भारत के लिए डेब्यू किया था। सीरीज की दूसरी कड़ी में सुनील छेत्री ने राष्ट्रीय टीम के लिए उत्कृष्ट शुरुआत की और धीरे-धीरे खुद को एक मुख्य आधार के रूप में स्थापित किया। शो के तीसरे एपिसोड में सुनील छेत्री ने अपने पेशेवर और निजी जीवन दोनों के शिखर को हासिल किया है।